मोर बिना खुबशुरा पंखों के जन्म लेते हैं लगभग तीन साल वाद इने हम पंख आते वो भी मोर को पंख आते हैं मोरनी को पंख नहीं आते एक मोर के पूछ में लगभग 150 पंख हो सकते हैं मोर का रंग नीला हरा सफेद जामनी और धुमैला भी हो सकता है मोर के सुन्दर और रंगीन पंखों की लंबाई लगभग 6 मिट तक हो सकती है जो उसके सरीर की लंबाई का लगभग 60 परसेंट भी है नीला मोर भारत का राष्टी पक्षी भी है और धुमैला मोर मैंग मार का राष्टी पक्षी है मोर 11 अलग अलग तरह की आवाजे निकाल सकती है मोर 16 किलोमेटर प्रती घंटा की तेज रप्तार से दोर सकते हैं और इतनी ही रप्तार से उर भी सकते है यह धरती पर सबसे बड़े उरने वाले पक्षियों में से एक है मोर पानी में दूब जाएगा क्योंकि वह तेर नहीं सकता ऐसा इसलिए क्योंकि इनके पास जालीदार पैर नहीं होते है जंगल में मोर का वस्तन जीवनकाल लगभग 20 साल का होता है मोर सरवहाली होते हैं ओधे और जीबजन्तु दोनों खारने वाले होते हैं यह घास पत्ते चनेग यहूं कीड़े मकोरे चुछे चिपिली सांप तक को भी खा जाता है इसलिए इने किसान का अच्छा मित्र भी कहा जाता है मोर का अगर पंक आपको चाहिए तो इन्हें मारने की जूत नहीं है क्योंकि यह हर साल अगस्त के महिने में अपने पुराने पंकों का छोड़ देता है आप जंगल आदी से इन्हें इकठा कर सकते हैं मोर की पंक ऐसे छोटे छोटे क्रियस्टिल जैसे सनचना से ढखे होते हैं कि आप जितनी बार अलग एंगल से इन्हें देखेंगे आपको हर बार नया रंग दिखाई देगा हमिंग वर्ड और स्रिमिंग वर्ड तितनिया के पंक भी ऐसे ही है क्रियस्टिल होता है मादा मोर आम तोर पर जनवरी और मार्च के बीच अंडे देती है यह एक बार में 3-6 अंडे दे सकती है फिर यह अपने अंडे पर बैठती है और लगवख 28 दिनों बाद एक मोर का बच्चा अंडे से बाहर आता है जिसका जन्म के समय वजन 103 ग्राम होता है मोर का बच्चा अपने जन्म के एक दिन बाद ही चलने फिरने और खाने लाइक हो जाता है मोर का जिक्र बाइवल में भी है ऐसा लिखा गया कि राजा सुलिमान के जहाजों पुद्वारा एशिया से बाहर ले जाने वाले सबसे मुल्यवान बस्तु में से एक मोर भी थै प्राचीर युनानियों को मानना था कि मोरनी का सरीर उसकी मोर के बाद भी नहीं सरता है इसलिए इसे अमरत्व का प्रतीक माना गया है सिकंदर मोर का बहुत सोकीन था और ऐसा कहा जाता है कि सिकंदर ही मोर को लेकर युनान गया जिसके बाद मोर पुरी दुनिया में पहु ही था चंद्रगुप्त मोड के राज में जो सिक्के चलते थे उनकी एक तरफ मोर्च शाप होता था मुगल बासा जहां जिस तक पर बैठता था उसकी रचना ऐसी थी कि दो मोरों के बीच बासा की गदी और पीछे पैंक फलाए मोर्च इसी गदी को तक से ताउस कहा जाता थ आपको बता दे कि ताउस अर्वी भासा का सब्ध है जो मोर के लिए उप्योग होता है प्राचीन काल में मोर की पंक को स्याही में डुबो कर लिखने के लिए भी इस्तमाल किया जाता था आपने रामायन महाभारत आदी में लिखते स्मय बड़े बड़े रीशियों के हाथ में इसे देखा भी होगा अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सस्काइब करना मत भूलिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में